भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया? ऑप्शन ए है फोर्ड, बी है जेम्स वाट, सी है आर्कराइट, डी है निकलस। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सही बी जेम्स वाट। यहाँ पर आपको थोड़ा सा और जानकारी दे दें कि भाप के इंजन का जो आविष्कारक थे वो थे न्यू कॉमन, न्यू कॉमन थे। बाद में जेम्स वाट ने इसमें सुधार किया था। तो ऑप्शन नंबर इसमें जेम्स वाट है, इसीलिए लगा दीजिए ऑप्शन नंबर बी सही, जेम्स वाट। अगला क्वेश्चन है, बम्बई में पहली सूती वस्त्र मिल की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन ए है 1855, अठारह सौ सत्तावन, सी है अठारह सौ छप्पन और डी है अठारह सौ चौवन। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा अठारह सौ चौवन, ऑप्शन नंबर डी सही। तीसरा है, इंग्लैंड में किस नई तकनीक की शुरुआत ने महिलाओं को क्रोधित कर दिया था? ऑप्शन ए है स्पिनिंग जेनी, बी है भूमिगत रेलवे, सी है स्टीम इंजन, डी है नन ऑफ these. Option हो जाएगा इसका सही ए स्पिनिंग जेनी। अगला क्वेश्चन है फोर, किसने 1917 में कलकत्ता में पहली भारतीय जूट मिल स्थापना की थी? ऑप्शन ए है सेठ हुकुमचंद, बी है जमशेद जी, सी है जी डी बिरला, डी है नौसरवान जी। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा A Seth Hukumchand. Question number five, question number five है, निम्न में से किस स्थान पर 1874 में पहली कताई और बुनाई मिल खुली थी? ऑप्शन ए है कानपुर, बी है बम्बई, सी है अहमदाबाद और डी है मद्रास। यहाँ पर ऑप्शन नंबर हमारा जो फाइव क्वेश्चन का हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा डी मद्रास। बता दें दोस्तों मद्रास हमारा पुराना नाम है, ये इसका नया नाम चेन्नई है। उसी प्रकार से बम्बई ये भी पुराना नाम है, नया नाम है इसका मुंबई। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यूरोपीय देशों में से किस देश के कपड़े, कपड़ों की अत्यधिक मांग थी? ऑप्शन ए है अमेरिका, बी है Bharat, C Brazil, D Britain. Option number इसका सही हो जाएगा B Bharat. Question number seven है, इंग्लैंड का कौन सा नगर फिनिशिंग सेंटर के रूप में विस्तृत हुआ? ठीक है, ऑप्शन ए है हेम हैम्पशायर, बी है इंग्लैंड, सी है लंदन, डी है वारमोंट। ऑप्शन इसका हो जाएगा लंदन, सी ऑप्शन सही। क्वेश्चन नंबर एट है, न्यूकॉमेन द्वारा बनाए गए भाप के इंजन का किसने सुधार किया? तो क्वेश्चन नंबर हम आपको फर्स्ट ही में बताए थे, ऑप्शन हम बता रहे हैं, आप इसका बताइएगा आंसर क्या होगा। ऑप्शन ए है फोर्ड, डी है जेम्स वाट, सी है निकलसन, डी है आर्कराइट। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा James Watt. Question number nine है, इंग्लैंड में सबसे पहले कारखाने कब खुले? ऑप्शन ए है 1730, बी है 1734, सी है 1800 और डी है अठारह सौ सत्तावन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन हो जाएगा ए सत्रह।
सौ तीस। अगला क्वेश्चन है दस, भारत में पहला लौह एवं इस्पात संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? ऑप्शन ए है बम्बई, बी है कलकत्ता, सी है चेन्नई और डी है जमशेदपुर। तो ऑप्शन नंबर हमारा दस क्वेश्चन का हो जाएगा डी जमशेदपुर, ये झारखंड में है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, फ्लाई शटल किसके लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक यांत्रिक औजार था? ऑप्शन नंबर ए है बुनाई, बी है कताई, सी है जोताई, डी है सभी। तो ऑप्शन नंबर ग्यारह का हो जाएगा हमारा ए बुनाई। क्वेश्चन नंबर हमारा लास्ट बारह है, डॉन ऑफ द सेंचुरी नामक चित्र में किसका महिमांडन है? ऑप्शन ए है चित्रकार, बी है विज्ञापन, सी है प्रजातंत्र और डी है औद्योगिक। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी का हो जाएगा सही डी, यानी कि औद्योगिकरण। तो डॉन ऑफ द सेंचुरी नामक चित्र में जो जिसका महिमांडन किया गया था वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मतलब कि औद्योगिकरण। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन। मिलते हैं अगले वीडियो में।